Welcome back to Infonix elearn. आज के क्लास में हम जानेंगे इन्वेंटरी इन्फो क्या है। हमने नया सुपर मार्केट का बिजनेस शुरू किया है तो उसमें स्टॉक आइटम रहेंगे। स्टॉक आइटम या गुड्स के एग्जाम्पल के लिए बिस्किट्स, साबुन, तेल, चावल, दाल, कॉस्मेटिक्स, फ्रूट, वेजिटेबल, यह कुछ एग्जाम्पल है जो हम कस्टमर को बेचेंगे। इन्वेंटरी से हमें पता लगता है कि कौन सा सामान कितना अपने सुपर मार्केट में मौजूद है। हमने जैसे लेजर क्रिएट किया यह भी सेम क्रिएट होगा। अब इन्वेंटरी इन्फो में एंटर कीजिए। अब इन्वेंटरी इन्फो के अंदर आपको यहाँ मिलेगा stock groups, stock items, units of measure, voucher types, copy allocation details. यह सारे ऑप्शन में सबसे इंपॉर्टेंट है stock groups, stock items, units of measure. यह तीन ऑप्शन हमें आइटम लिस्ट बनाने में काम आएंगे। सबसे पहला काम ग्रुप के अंदर जाना है। याद रखें फर्स्ट ऑप्शन ग्रुप है। ग्रुप के अंदर जाएंगे तो सिर्फ क्रिएट का ऑप्शन एक्टिव है, डिस्प्ले और ऑल्टर का ऑप्शन एक्टिव नहीं है। हमने पहले देखा अकाउंट इन्फो में ग्रुप में डिस्प्ले और ऑल्टर का ऑप्शन एक्टिव रहता है क्योंकि वहां पहले से ग्रुप बना हुआ है। टैली लेजर का ग्रुप पहले से बना के दिया है क्योंकि अकाउंटिंग लेजर हर बिजनेस के लिए सेम होता है, लेकिन आइटम ग्रुप सब बिजनेस में अलग होते हैं। जैसे कि कोई तेल साबुन बेचता है तो कोई चड्डी बनियान, इसलिए हमें यहाँ आइटम ग्रुप क्रिएट करना पड़ेगा। क्रिएट में एंटर करें। जैसे कि हमारा सुपर मार्केट का बिजनेस है, उसमें साबुन तो हम बेचेंगे ही, इसलिए मैं पहला ग्रुप सोप बनाऊंगा। अंडर में प्राइमरी रहने दीजिए और नीचे का ऑप्शन नो रहने दीजिए। अब हम नेक्स्ट कुछ खाने के तेल का ग्रुप बनाएंगे। यहाँ हमारे सुपरमार्केट में बहुत सारे ब्रांड के तेल आते हैं, जैसे कि धारा, फॉर्च्यून, सफोला, ऐसे बहुत ब्रांड है, लेकिन इन सब का ग्रुप एक ही बनेगा, एडिबल ऑयल। अब सुपरमार्केट है तो कॉस्मेटिक तो मिलेगा ही। कॉस्मेटिक के एग्जाम्पल के लिए Fair and Lovely, Garnier face wash, Vaseline body lotion, इन सारे आइटम का ग्रुप होगा कॉस्मेटिक। ग्रुप के डिस्प्ले ऑप्शन में आपने जो भी बनाया है उसे देख पाएंगे। सपोज आपको ग्रुप में कुछ चेंजेस करना है तो ऑल्टर का ऑप्शन काम आएगा। यहाँ मुझे साबुन के दो ग्रुप बनाने थे, जैसे कि बाथिंग सोप और वॉशिंग सोप, लेकिन मैंने यहाँ एक ही ग्रुप बनाया। इसे एडिट करने के लिए फिर आप ऑल्टर में जाइए। ऑल्टर के ऑप्शन से हम किसी भी डेटा को एडिट कर सकते हैं। ऑल्टर यह लेजर के ऑल्टर ऑप्शन की तरह सेम ही है। अब मैं यहाँ साबुन को बाथिंग सोप लिख रहा हूँ, फिर सेव कर दूंगा और एक नया ग्रुप में वॉशिंग सोप का बनाऊंगा। अब मैं वॉशिंग सोप का नया ग्रुप क्रिएट करूंगा, उसके साथ और एक दो ग्रुप क्रिएट करता हूं, जैसे कि फ्रूट्स एंड वेजिटेबल। अब वॉशिंग सोप का नया ग्रुप बन गया। हम सीखने के हिसाब से थोड़ा सा ही ग्रुप बनाते हैं। फ्रूट्स और वेजिटेबल टाइप कीजिए और कंट्रोल प्लस ए से सेव करते जाइए। हमने जो भी ग्रुप बनाए हैं डिस्प्ले में जाके देखिए, यहाँ सारे ग्रुप जैसे कि bathing soap, cosmetic, edible oil, fruits, vegetable, washing soap दिख रहे हैं। याद रखिए ये हम सिर्फ लिस्ट बना रहे हैं, कोई भी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड नहीं कर रहे। सपोज आपको इन ग्रुप में से किसी को डिलीट करना है, डिलीट के ऑप्शन के लिए आल्ट में फिर से जाइए। यहाँ मुझे वेजिटेबल का ग्रुप को डिलीट करना है।
ऑल्टर में आके आप ऑल्ट प्लस डी को प्रेस करेंगे और एंटर करेंगे तो ग्रुप डिलीट हो जाएगा। यह ऑल्ट प्लस डी का कमांड हर जगह डिलीट करने में काम आता है। अब आप यहाँ देखिए, वेजिटेबल का ग्रुप डिलीट हो गया। नेक्स्ट इन्वेंटरी इन्फो में इंपॉर्टेंट है यूनिट ऑफ मेजर। याद रखिए, हमें दूसरा ऑप्शन यूनिट ऑफ मेजर का बनाना है। एक बिजनेस में आइटम बहुत टाइप के काउंट होके आते हैं, जैसे कि सोप पीसेज या कार्टन में आता है, एडिबल ऑयल लीटर और मिली लीटर में आता है, चावल किलो में और कुछ आइटम पैकेज के यूनिट में काउंट होके आते हैं। इन सब का हमें यूनिट बनाना पड़ेगा। यूनिट बनाने के लिए क्रिएट में जाइए। यहाँ यूनिट में हमें सिंबल पूछ रहा है, जैसे कि हम पीसेस को पीसीएस लिख लेंगे और फॉर्मल नेम में उसे पूरा पीसेस लिखेंगे। डेसिमल उस जगह यूज होगा जैसे कि डेढ़ पीस नहीं होता तो जीरो होगा। यह हमारे ऊपर है, हम किसी भी यूनिट को अपने हिसाब से सिंबल लिख सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए किलोग्राम को केजी, यहाँ हम केजी और किलोग्राम लिख दिए, जैसे कि एक दशमलव पाँच शून्य किलो होता है। यहाँ डेसिमल को दो रखेंगे क्योंकि एक यूनिट के बाद वन पॉइंट फाइव जीरो डेसिमल आता है, इसलिए हमने यहाँ दो रखा। यहाँ हम और भी सिंबल लिख सकते हैं, लीटर को एल टी आर, मिलीग्राम को एम जी, पैकेज को हम लिखेंगे पी के जी। डेसिमल वहां पे देंगे जहां यूनिट के बाद डेसिमल आता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि एक दशमलव सात पाँच किलो होता है, एक दशमलव पाँच शून्य लीटर होता है, वहां आप डेसिमल दे सकते हैं, लेकिन एक दशमलव पाँच शून्य पीसेज नहीं होता तो वहां डेसिमल में आप जीरो रखिए। अब आपने जो भी यूनिट क्रिएट किए हैं उसे डिस्प्ले में जाके देखिए, इसमें कुछ एडिट करना है तो वही ऑल्टर के ऑप्शन से कर सकते हैं, या डिलीट करना तो ऑल्टर में जाके ऑल्ट प्लस डी का कमांड कीबोर्ड में प्रेस कीजिए। अब एस्केप से बाहर आइए। नेक्स्ट अपना इंपॉर्टेंट ऑप्शन है स्टॉक आइटम्स। याद रखिए ये तीसरा ऑप्शन है। सबसे पहले हमने बनाया ग्रुप और फिर दूसरे में बनाया यूनिट, और तीसरा जो कि इंपॉर्टेंट है स्टॉक आइटम्स। बिजनेस में परचेस और सेल के लिए जो एक्चुअल आइटम आते हैं वो हमें क्रिएट करना है। एग्जाम्पल के लिए हमने जो ग्रुप बनाए हैं साबुन का यानी सोप का ग्रुप, इसमें अभी आइटम हम डालेंगे, जैसे कि साबुन में Dove cream beauty bathing bar 100 gram, Santoor sandal and turmeric soap 125 gram, Lux international creamy white soap 125 gram. यह कुछ एग्जाम्पल है आइटम का जो सोप के ग्रुप में आते हैं और इनका यूनिट पीसेस में होगा। तो चलिए कुछ आइटम हम एग्जाम्पल के लिए बना लेते हैं। अब मैं सबसे पहला item Dove beauty bathing bar लिखूंगा। परचेस बिल देख के आइटम को लिख सकते हैं, वहां जैसा आइटम लिखा होगा वैसे लिखेंगे और ब्रैकेट में 100 ग्राम लिख रहा हूँ। यह आइटम में डिस्क्रिप्शन है, यहाँ 100 ग्राम जो लिखा उसका यूनिट नहीं है, ये आइटम का नाम है। आप जब परचेस बिल देख के आइटम बनाएंगे तब आप क्लियर हो जाएंगे। यहाँ देखिए अंडर में हमने बाथिंग सोप ग्रुप बनाया है, सिलेक्ट कीजिए और यूनिट में पीसेस को सिलेक्ट कीजिए। इसे अब हम सेव करेंगे। इसी तरह आप जितने आइटम बिजनेस में खरीदी बिक्री होती है बना सकते हैं और उसका ग्रुप और यूनिट डाल के आइटम क्रिएट कर सकते हैं।
इसी तरह मैं और कुछ आइटम बना लेता हूँ जो बिजनेस में परचेस और सेल होता है। आप आइटम क्रिएशन में भी ऑल्टर से आइटम को एडिट या डिलीट कर सकते हैं। यहाँ भी ऑल्ट प्लस डी का कमांड यूज होता है और मल्टीपल आइटम भी सेम है जैसे कि हमने पहले मल्टीपल लेजर बनाया। यहाँ हम इस आइटम को सेव करके बाहर जाते हैं और फिर मल्टीपल लेजर में एक ग्रुप को सेलेक्ट कीजिए जैसे कि एडिबल ऑयल। अब एडिबल ऑयल के ग्रुप में suppose sunflower edible oil one litre, इसमें आप यूनिट भी सेलेक्ट कर लीजिए। फिर धारा रिफाइंड ब्रांड ऑयल, यह भी एक आइटम है जो सुपरमार्केट में मिलता है। Saffola sunflower edible oil 500 millilitre, इस तरह का आइटम बना लीजिए जो सुपरमार्केट में मिलता है और सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद आप बाहर जाके डिस्प्ले में अपना क्रिएट किया हुआ आइटम देख सकते हैं और ऑल्टर के कमांड से एडिट कर सकते हैं या ऑल्टर में जाके ऑल्ट प्लस डी कमांड से डिलीट कर सकते हैं। यहाँ मैं धारा रिफाइंड ऑयल को डिलीट कर रहा हूँ। यहाँ आपने जाना सबसे पहले ग्रुप कैसे बनाते हैं और फिर यूनिट कैसे बनाते हैं और आखिर में आइटम का क्रिएशन होता है। यह सब आपने सीखा। आपके दिमाग में जरूर एक सवाल आएगा कि हमने सिर्फ ग्रुप, आइटम और यूनिट के बारे में ही क्यों सिखाया। इसके अलावा वाउचर टाइप्स और कॉपी एलोकेशन डिटेल्स का भी ऑप्शन है। यह हमने इसलिए डिस्कस नहीं किया कि आप कंफ्यूजन ना हो और हम आपको स्टेप बाय स्टेप से टैली को सिखाएंगे। ये सारे ऑप्शन अपने क्रम के हिसाब से आगे के क्लास में आते जाएंगे। सो फ्रेंड्स, आगे के क्लास में हम सीखेंगे कि एक बिजनेस में ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कैसे किया जाता है, कैसे परचेस और सेल्स का एंट्री किया जाता है। इसके अलावा और कौन-कौन से ट्रांजैक्शन है जो टैली में हमको एंट्री करना पड़ेगा। यह क्लास कैसा लगा हमारे यूट्यूब चैनल में जाके जरूर कमेंट कीजिए और हमें सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.